Hello friends, welcome back to my channel. आज हमारे channel पर ऐसे बिस्किट बनाएंगे, आपने नाम भी नहीं सुना होगा, ऐसे बिस्किट आने वाले हैं और वो भी डीप फ्राई करके बनाएंगे। Bhakarwadi Biscuit बनाने वाले। Bhakarwadi का वीडियो तो हमारे channel पर ऑलरेडी अपलोडेड है। मेरे channel पर ऐसी बहुत सी यूनिक सी मठरी की recipes है। हमने कचौरी की मठरी भी तैयार करी, वो भी लोगों ने बहुत पसंद करी है। तो आज की Recipe भी बहुत यूनिक है, तो शुरू करते हैं। उसके लिए मैंने एक बड़ा बर्तन लिया है और इसके अंदर ये तीन कप मैं मैदा ले रही हूँ। आप चाहें तो आटा भी ले सकते हैं, बट आज ये मठरी मैं मैदे से तैयार कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर ये तीन कप, जो कि मेजरिंग कप वाला है, उसी से मैंने मेज़र किया है। ये मठरी खाने में इतनी टेस्टी, यकीन मानिए मैंने ये फ़र्स्ट ट्राई किया, उसके बाद मेरे घर में ये बार-बार बनने लगी है। तीन कप मैंने मैदा लिया और वन टीस्पून जितना ये सेंधा नमक लिया है और इसी के साथ मैं ये वन फोर्थ कप मोइन के लिए ऑयल ले रही हूँ। आप चाहें तो घी भी ले सकते हैं। अब मोइन को अपने को इसके अंदर इतना अच्छे से मिक्स करना है कि मैदे के हर कण में मोइन आ जाए, क्योंकि मोइन मिक्स अच्छे से होगा तो अपनी जो ये Bhakarwadi के बिस्किट हैं बहुत सॉफ्ट बनने वाले हैं। तो मैंने ये मोइन बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया। देख सकते हैं जब मैदे को इस तरीके से मुट्ठी में बंद करें तो अच्छे से लड्डू बने। और अब इसके अंदर मेन इंग्रेडिएंट ये है Bhakarwadi मसाला। इसका वीडियो हमारे channel पर Bhakarwadi की Recipe में है, तो आपको वो वीडियो ज़रूर देखना पड़ेगा। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं। अब इसको भी मैदे में अपने को अच्छे से मिक्स करना है ताकि जो ये Bhakarwadi का मसाला है सारे मैदे में आ जाए। और मैंने इसको भी ये अच्छे से मिक्स कर लिया। अब अपने को डो तैयार करना है। डो तैयार करने के लिए मैंने एक कप अभी ये पानी लिया, थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर ही डो तैयार करना है। डो अपने को रोटी वाला डो होता है उससे थोड़ा सख्त और बाटी वाले डो से थोड़ा लूज़ करना है। देख सकते हैं इस तरीके का डो तैयार करना है। अब इसको ढककर पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट करने रख देते हैं। डो तैयार करने में मेरे को टू थर्ड कप ये पानी लगा है। आप थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर ही डो तैयार करें। अब अपन इसको ढककर रेस्ट करने रख देते हैं। बीस मिनट बाद अपना डो देख सकते हैं थोड़ा सॉफ्ट हो गया। अब अपन इसको प्लेटफॉर्म पर ले लेते हैं। चाकू से इसकी लोइयाँ तैयार कर लेते हैं। ये मैंने पांच लोइयाँ कट करी है। हल्की सी मसाज दे और इसका बॉल तैयार कर ले। मैंने पांच बॉल तैयार कर लिए हैं। अब इसको अपन को बेलना है, तो बिस्किट तैयार करना है। तो उसके लिए एक बॉल लिया है और इस तरीके की बेलन लिए। इसे अपने को कितना मोटा रखना है आगे वीडियो में दिखाती हूँ। आपको बेलते समय ना तो ऑयल लगाना है ना ही डस्ट करना है, ऐसे ही ये बिल गया। देख सकते हैं इसकी मोटाई इस तरीके थोड़ा मोटा ही होता है, जैसे बिस्किट होता है उसी तरीके से अपन तैयार करेंगे। अब मैंने ये सारी पांचों की पांचों रोटी बड़ी बड़ी बेल ली है। अब एक रोटी ली है मैंने और इसको पहले अपन प्रिक कर देते हैं, क्योंकि अगर आप प्रिक नहीं करेंगे तो ये तेल में जाके फूल जाएंगे। अपने को फूला हुआ नहीं चाहिए, अगर एक फूला हुआ फूटा तो उसमें ऑयल भर जाएगा, तो ऐसा अपने को नहीं चाहिए। मैंने अच्छे से इसको प्रिक कर लिया है। अब कट करने के लिए अपने को या तो आप चाकू ले या इस तरीके का डिज़ाइन वाला कटर मार्केट में इजीली अवेलेबल है। इससे लुक अच्छा आएगा इसलिए मैंने ये लिया है और बहुत ही अच्छी डिज़ाइन आती है। बच्चों को डिज़ाइन देखकर ही खाने में मज़ा आ जाएगा। वैसे तो ये इतनी टेस्टी है, आपके बनाते बनाते ही ये ख़त्म होने वाली है। देख सकते हैं इजीली कट हो गया और इस तरीके के मैंने ये सारे तैयार कर लिए। इसकी मोटाई आप देख सकते हैं, इतनी मोटाई चाहिए अपने को। साइड बाय साइड मैंने ऑयल भी रख दिया था और ऑयल सेमी गर्म चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए। और लो फ्लेम पे अपने को इनको डीप फ्राई करना है। एक तरफ से ये हो चुके हैं, इनको पलट देते हैं। दो मिनट मैंने डालने के बाद इसको टच नहीं करा था, जब ये ऊपर आ गए तब इनको पलट दिया और ये पाँच से सात मिनट इसको लो फ्लेम पर डीप फ्राई होने में लगा। सेम प्रोसेस से सारे बिस्किट अपने को डीप फ्राई करने हैं। मैंने यहाँ पर डीप फ्राई किया है, आप चाहें तो इनको बेक भी कर सकते हैं। बेक किए हुए भी बहुत ही अच्छे सिक्कर तैयार होते हैं। ये मेरे सारे बिस्किट डीप फ्राई होकर तैयार हो चुके हैं। अपने ये बिस्किट बिना बेकिंग पाउडर, बिना बेकिंग सोडा के और बिना बटर और बिना घी के बहुत ही यम्मी बिस्किट बनकर तैयार हो जाते हैं। अब आप इन बिस्किट को चाय के साथ, कॉफ़ी के साथ या फिर आप ऐसे ही दिन में इनको गार्निश करें। बहुत ही crispy और इतने टेस्टी Bhakarwadi Biscuit बनकर तैयार हो चुके हैं। वैसे तो हमारे चैनल पर बहुत से बिस्किट की recipes ऑलरेडी अपलोडेड हैं। हमारे चैनल पर आप विजिट करेंगे तो आपको अमेजिंग सी recipes देखने को मिलेगी। और आप ये Recipe कब ट्राई करें कमेंट करके बताएं। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। Thank you for watching. मिलते हैं इसी तरीके की अमेजिंग सी recipes के साथ।